दोस्तों, आज से कुछ साल पहले लगभग 80% लोग वीडियोस देखने या म्यूजिक सुनने के लिए DVDplayer का इस्तेमाल करते थे। बट आज के टाइम पे पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड्स वगैरह या अदर मेथड्स अभी हैं, बट पहले DVDplayer एकमात्र ऐसा साधन था जिसमें वीडियोस को देखना या म्यूजिक को सुनना शामिल होता था। उससे पहले वीसीपी वगैरह का भी इस्तेमाल होता था, लेकिन जो उसके बाद का जो टाइम था वो DVD का था। ये सबसे गोल्डन पीरियड रहा है और हो सकता है आप में से बहुत लोगों के पास अभी भी पुराने DVD पड़े हों। जी हाँ, और DVD के जो अंदर ये ट्रे या ये लोडर इस्तेमाल होता था वो कैसे काम करता है, इस बारे में थोड़ा सा मैं इस वीडियो में बताऊंगा। जितना भी मुझे जानकारी है, जितना भी मुझे आता है। हालांकि मैं उस टाइम का रिपेयरिंग वाला तो नहीं हूँ जिस टाइम पे DVD चलते थे, लेकिन ये जो DVD का ट्रे है मेरे पास पड़ा हुआ है। मे-, मेरे जो घर पे DVD था उसको मैंने रिपेयर किया और उसमें एक नया ट्रे डलवाया। जो पुराना वाला था उसमें वो मेरे पास पड़ा था, तो उसको खोल के आज मैं दिखाऊंगा कि उसके अंदर क्या-क्या पार्ट्स इस्तेमाल हुए हैं, वो कैसे काम करता है, थोड़ा सा समझ कर समझाने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और एक कमेंट ज़रूर करना कि आप में से कितने लोगों ने DVD देखी है। हो सकता है आप भी उस ज़माने के हों। आज के टाइम वालों को बहुत कम पता होगा कि उस टाइम पे DVD वगैरह होती थी। ये वीडियो जब पुरानी हो जाएगी तो उस टाइम पे भी एक DVD शब्द एक सुनने मात्र को मिलेगा। जो सीपीयू वगैरह होते हैं ना, उसमें भी DVD का इस्तेमाल होता है, बट आजकल के जो सीपीयू आते हैं उसमें DVD नहीं लगी होती, dvdplayer आता ही नहीं है। अब तो एसएसडी या हार्ड डिस्क वगैरह का इस्तेमाल होता है स्टोरेज के लिए, बट पहले DVD वगैरह विंडोज़ डालने के लिए वगैरह DVD का इस्तेमाल उसमें ज़्यादातर होता था। अब ऐसा नहीं है। देखिए, ये मेरे पास जो ट्रे पड़ी है, ये जो ट्रे है इसमें बहुत सारे पार्ट इसमें लगे हुए हैं, तीन मोटर लगी हुई हैं और इनको अभी खोल के दिखाऊंगा ये जो ट्रे कैसे कार्य करती है, इसको हम खोल के देखेंगे। अब देखिए, ट्रे ख़राब पड़ी है तो वरना पूरी वर्किंग कंडीशन में होती तो पूरा आपको चला के दिखा देते। अब ये देखिए, इस तरीके से सबसे पहले इस ट्रे के ऊपर ये पार्ट लगा हुआ रहता है। इसमें जो कैसेट है इसके ऊपर कैसेट लगती है। इसमें देखिए कैसेट दो टाइप की आती है, एक छोटी सी कैसेट होती है जो इसमें लगती है इस वाले खांच में, और एक बड़ी कैसेट होती है जो स्टैंडर्ड साइज़ की होती है वो इस पर लगती है। जो नॉर्मली सबसे ज़्यादा मार्केट में मिलती हैं वो इसमें लगती है। और एक छोटी सी कैसेट वगैरह आती है जो ज़्यादातर लोगों को जो विंडोज़ वगैरह का काम करते हैं ना उनको पता होगा, इसमें लगती है छोटी सी कैसेट। चलिए दिखा देता हूँ, मेरे पास वो पड़ी है। कुछ डिवाइस ऐसे भी होते हैं जिसमें कैसेट अभी भी आती है विंडोज़ के लिए या अदर प्रोग्राम के लिए। देखिए छोटी सी कैसेट इसमें है, वो कैसेट आपको दिखा सकता हूँ जो छोटे साइज़ की होती है, ठीक है। बड़े साइज़ की जो कैसेट है वो तो सभी ने देखी होगी, ये छोटी सी कैसेट इसके अंदर ये इस तरीके से फिक्स होती है। अब आपने देख लिया होगा। अब यहाँ पर देखिए, इसमें तो कैसेट लगती है तो आपको दिखा दिया, ऊपर से इसके ऊपर ये लगता है और इसमें मैग्नेट होता है। चलिए ये तो टूट गया है, इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ। इस तरीके से खांचा बना होता है और जैसे ट्रे अपनी जगह फिक्स हो जाती है, जैसे इसको कंट्रोल मिल पूरा सिग्नल मिलता है, तब ये ये देखिए इस तरीके से फिक्स हो जाता है और कैसेट अपनी जगह पर ऐसे टर्न करती है इस इस तरीके से। और कैसेट को घुमाने के लिए कौन सी मोटर इस्तेमाल होती है और इस ट्रे को स्लाइड करवाने के लिए कौन सी मोटर इस्तेमाल होती है वो आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले तो मैं इसको खोलूंगा इस पार्ट को। अब देखिए इसमें तीन मोटर में कौन कौन सी मोटर का क्या क्या काम है। अब देखिए इसको घुमाने के लिए, इसको स्लाइड करवाने के लिए ये वाली मोटर का इस्तेमाल होता है। देखिए ये गरारी जिनके ये इसमें देखिए ये गरारी लगी हुई है ना, ये वाली, ये देखिए, तो ये देखिए यहाँ पर ये इस वाली मोटर का इस्तेमाल इसको देखिए स्लाइड करवाने के लिए। अब ये लॉक हो गया तो देखिए हमारे पास अभी इसमें कोई आ, पावर तो है नहीं, तो उसको इसको लॉक को खोलने के लिए इस जगह पे देखिए यहाँ पर एक देखिए पिन बना हुआ होता है। देखिए इसमें पिन, अगर आपके पास भी आ, कोई DVD ऐसी है, पहले क्या होता था ना, काफ़ी बार मूवीज़ देखते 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 आ, ये फंस जाता था, तो भाई तो कैसेट निकलती नहीं थी, या ये मोटर अगर ख़राब हो जाती है तो ये वाली, ठीक है, ये वाली जो मोटर अगर ये ख़राब हो जाती है तो ये निकल नहीं पाता है बाहर को, तो फिर इस मोटर को या तो रिप्लेस करना पड़ता है या फिर नीचे से इसको इस तरीके से ये इसको इस तरीके से खिसकाना पड़ता था, तब जाके बाहर, एक सेकेंड, ये देखिए, तब जाके बाहर निकलता था। ऐसे खिसका दिया इसको इधर को, ये वाले पार्ट को ऐसे, ये वाले पार्ट को इस तरह को खिसका दिया तो ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाता था। तो अब आप समझ गए होंगे कि इसको स्लाइड करवाने में इस मोटर का इस्तेमाल होता है। अगर एक ख़राब हो जाती है तो ये नहीं होगा। अगर आपके पास भी है तो थोड़ा repairing टिप्स भी आपको मिल रही हैं, तो इस मोटर को आपने चेंज कर लेना है। अब इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। सबसे पहले मैं तोड़ के ही बाहर निकालूंगा क्योंकि ये ख़राब कंडीशन में है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब इसको तोड़ के मैंने बाहर निकाल लिया। अब डिटेल से शायद आप इसको देख पा रहे होंगे। अब ये मोटर का इस्तेमाल तो इसको स्लाइड करवाने के लिए होता है, मैंने आपको बता दिया। अब इसमें जो है दो मोटर और लगी हुई है, ये दो मोटर। अब यहाँ पर क्या है ना, ये मोटर जो है, ये वाली मोटर जो है, ये देखिए, ये कैसेट को घुमाने के लिए इस्तेमाल होती है ये वाली मोटर। पहले मैं इसको देखिए इस तरीके से लॉक कर देता हूँ, तो ये देखिए इस तरीके से कैसेट को घुमाने के लिए इस मोटर का इस्तेमाल होता है। सपोज सब कुछ सही से काम कर रहा है और ये कैसेट नहीं घूम पा रही है, तो आप इस मोटर को भी चेक करेंगे तो आप समझ गए होंगे ये मोटर का इस्तेमाल इस कैसेट को घुमाने के लिए होता है। ठीक है, कैसेट नहीं घूम रही तो इस मोटर को चेक करना है, यहाँ पे इसमें सिग्नल्स को चेक करना है, ये वोल्टेज को चेक करना होता है। अब तीसरी मोटर इसमें कौन सी लगी हुई है? तीसरी मोटर इसमें ये वाली लगी हुई है। अब ये मोटर का इस्तेमाल क्यों होता है? ये मोटर का इस्तेमाल यहाँ पर इसको, ये जो ऑप्टिकल यहाँ पर लेंस लगा हुआ है या पूरा इसका मदरबोर्ड लगा हुआ है, ये देखिए जो है ना ऑप्टिकल लेंस है। और जैसे कैसेट पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। अब मेरे पास कोई ऐसा साधन नहीं है जिससे इसको घुमा के वहाँ तक पहुँचा सकूँ। अब मुझे एक गियर इसका तोड़ना पड़ेगा, जिस ये देखिए, चलिए तोड़ दिया। अब इसको वहाँ तक मैं पहुँचा दूंगा। देखिए अब इसको मैं वहाँ तक पहुँचा सकता हूँ क्लियरली। ये देखिए, अब देखिए जैसे इसमें कैसेट इस तरीके से लगी और ये वाला जो है ना, ये वाला पार्ट ये इस तरीके से मूव होता है। इसको मूव करवाने के लिए इस वाली मोटर का इस्तेमाल होता है। ये इधर पे इस गियर के साथ में जुड़ी हुई है, जो कि मैंने अभी तोड़ दिया। ये देखिए, ये मोटर इस वाले गियर के साथ में और ये इस गियर के साथ में और ये बड़े वाले गियर के साथ में लगा हुआ रहता है, जो कि इसको मूव करवाने का काम करता है। जैसे सब कुछ काम कर रहा है और ये मूव नहीं कर रहा है तो हमें इस वाली मोटर को चेंज करना होता है। मोटर इजीली मिल जाती है मार्केट में दस बीस रुपए में। आपको पता होगा ये वाली मोटर जो कि पुराने टाइम के वॉकमैन की आ, मैं कैसेट को चलाने के लिए भी इस्तेमाल होता था, ये पाँच वोल्ट की मोटर होती है, ठीक है। अब देखिए ये मोटर का काम, सभी मोटर का काम आपको बता दिया। एक का काम ट्रे को स्लाइड करवाना होता है, एक का काम कैसेट को घुमाना होता है और एक का इस देखिए इसको मूव करना होता है इधर उधर। क्योंकि देखिए जो कैसेट है इसमें जो डाटा होता है वो देखिए जैसे हार्ड डिस्क में भी आपने देखा होगा डाटा अलग-अलग जगह पे स्टोर होता है, तो इसमें भी डाटा अलग-अलग जगह पे स्टोर होता है। उस डाटा को रीड करने के लिए ये देखिए इस तरीके से, देखिए ये देखिए इस तरीके से रीड करता है, हर जगह वो इस तरीके से जाता है, हर पार्ट में जाकर रीड करता है उस डाटा को। तो इसीलिए इसको मूवमेंट देने के लिए इस मोटर का इस्तेमाल होता है। अब ये जो ऑप्टिकल लेंस है इसमें हल्का सा एक इंफ्रारेड लाइट जलती है, रेड कलर की एक लाइट जलती है जो कि इस पे पड़ती है और इसके डाटा को रीड करती है और रीड और ये भी इस तरीके से मूव होता है। जब ये वर्किंग कंडीशन में होता है ये भी इस तरीके से मूव होता है और जहाँ जहाँ पर डाटा होता है उसको रीड करके उसके सिग्नल को ये मेन कार्ड को देता है और मेन कार्ड वीडियो सिग्नल उसका जो होता है वो आउटपुट में आपको वीडियो के माध्यम से देता है, या ऑडियो होगा तो ऑडियो देगा, जो भी होगा। तो ये भी मूव करता है। ये ऑप्टिकल लेंस है और इस ऑप्टिकल लेंस का जो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एक स्टिकर लगा हुआ था जो कि इसको कवर करने का काम कर रहा था। जो ऑप्टिकल लेंस का जो प्रतिबिंब है वो इस मिरर पे पड़ता है, उसके बाद वो जो है इस मिरर पे पड़ता है, इसके बाद इस मिरर पे और उसके बाद इस मेन यहाँ पर ये देख रहे होंगे, देखिए आप, ये देखिए इसका जो वो है ना इस मेन से जुड़ा हुआ है ऑप्टिकल लेंस से, और इसका जो आ, आ, वो है जो है प्रतिबिंब इस पे पड़ता है और इसका इसमें और इसका इसमें, ठीक है, इस तरीके से काम करता है। ये देखिए तो ये मेन इसका ये पार्ट है। भाई इसका नाम तो मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं उस टाइम का रिपेयरिंग वाला नहीं हूँ। मैंने गूगल पे सर्च करने की भी कोशिश करी थी बट इसके बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं मिली। तो फिर भी एक अपने हिसाब से मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे रहा हूँ, एक जो भी मुझे आता है उस हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए ये जो पार्ट है इसमें वो सिग्नल गया जो भी उसने रीड किया उस ऑप्टिकल लेंस ने, उसके बाद ये सिग्नल, ये देखिए चार पिन का एक कंपोनेंट लगा हुआ है। मैं सर्च करके देखूंगा वैसे इस कंपोनेंट का नाम फिर से, अगर कभी मिल मिल गया तो इसका नाम, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका नाम पिन कर दूंगा।
बट अभी इसके बारे में जानकारी मुझे नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ये जो कंपोनेंट है, मे बी ये जैसे आ, और कैसेट्स में हेड वगैरह होता है, उसी की तरह ये ऑप्टिकल इमेज जो है के लिए यूज हो रहा है। और ये जो चार पिन इसमें इस कंपोनेंट में लगी है और ये जो सिग्नल है इस इसके माध्यम से इसमें जा रहा है। उसके बाद ये जो है इस पत्ते के साथ में कनेक्ट है और ये जो पत्ता है आपके मेन मेन कार्ड के साथ जुड़ा रहता है, जो कार्ड है फिर अपना जो कार्य है वो करता है। अब इस वाले के लिए ये पत्ता लगा हुआ है और इन इस वाले सेक्शन को चलाने के लिए यहाँ पर अलग से कनेक्टर होता है। इस सेक्शन को चलाने के लिए इसमें अलग कनेक्टर का इस्तेमाल होता है। और हाँ देखिए इसके नीचे भी कुछ चीज़ें और हैं, वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। इसके नीचे भी कुछ पार्ट और हैं, वो भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। मे भी कुछ फोटो डायोड हो सकते हैं या फिर कुछ अदर इसमें स्विचेज वगैरह हो सकते हैं, वो भी आपको दिखाने की मैं कोशिश करूँगा। नॉर्मली एक स्विच है जो कि मेरे ख्याल से ये जो स्विच है, ये वैसे ये जो मोटर है ये हमारी ट्रे के लिए इस्तेमाल हुई है, तो ये स्विच है, ये स्विच में भी ट्रे को रिवर्स फॉरवर्ड करने करवाने के लिए लगी हुई है, यानी कि ये जो मोटर है इसको रिवर्स फॉरवर्ड मोड मोड देने के लिए यहाँ पर ये स्विच लगा हुआ है। अब हम इसको भी खोल के एक बार ही देखेंगे। इसके नीचे भी मे भी कुछ कंपोनेंट हो सकते हैं, देखते हैं इसके नीचे भी क्या कंपोनेंट लगे हुए हैं। इसके नीचे भी एक कंपोनेंट यहाँ पर ये स्विच ही लगा हुआ है। देखिए अब यहाँ पर जो स्विच लगा हुआ है ना, ये मेरे ख्याल से ये मोटर को रिवर्स फॉरवर्ड करने के लिए ही लगा हुआ है। जैसे एक बार स्विच दबा तो मोटर रिवर्स हुई, एक बार और दबा तो फॉरवर्ड हुई। इस तरीके से मेरे ख्याल से ये स्विच यूं लगा हुआ है। अब ये देखिए ये ये आपका स्लाइड करते हुए इधर तक इधर तक पहुंचा और ये स्विच प्रेस हुआ और मोटर में भी, और जुड़ा तो मोटर के साथ में, जुड़ा तो इधर पे है और ये जो है मेन आईसी के साथ में जुड़ा था और आईसी इसको सिग्नल देती है फॉरवर्ड या रिवर्स होने का, क्योंकि ये मोटर जो लगी है वो तो है वैसे एक ही डायरेक्शन में चलने वाली, लेकिन जो आईसी से इसको सिग्नल मिल रहा है इन स्विचेस के माध्यम से ही सिग्नल मिल रहा है। जैसे ये स्विच ये यहाँ से ये देखिए यहाँ तक गया, ये स्विच प्रेस हुआ और स्विच प्रेस हुआ तो आईसी को सिग्नल गया, आईसी ने इसको फिर रिवर्स या फॉरवर्ड करवाने के लिए अलग से यहाँ पर सिग्नल दिया। मे बी इस तरीके से कार्य करता होगा। अब इधर के जो मदरबोर्ड में है वो क्या क्या लगे हुए हैं, ये तो ऑप्टिकल इमेज बनाने के लिए ऑप्टिकल लेंस वगैरह का इस्तेमाल हुआ है। बाकी एक छोटी सी यहाँ पर आईसी लगी हुई है सिक्स पिन की, जो कि सर्च करने पर ही पता चलेगा आईसी किस काम के लिए लगी हुई है। तो यहाँ पर देखिए दो प्रीसेट भी लगे हुए हैं, ये सीडी और DVD के लिए में भी ये लगे हुए हैं, आ, कुछ प्रोग्राम को कंट्रोल या सिग्नल को कंट्रोल करने के लिए में भी लगे हुए हैं। तो ये दो प्रीसेट लगे हुए हैं, इस, इनको घुमाकर मेरे ख्याल से कुछ फ्रीक्वेंसी वगैरह के लिए ये लगे हुए हैं। और बाकी जो काफ़ी बार क्या होता है ना, जब सब कुछ सही होता है और फिर भी काम नहीं कर रहा होता तो कभी-कभी ये ख़राब भी हो जाता है। ये देखिए ये ख़राब हो जाता है, इसमें लॉक लगा हुआ है, इस लॉक को पीछे को खींचकर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ फिर से, ये लॉक को पीछे को खींचकर इस पत्ते को निकाला जाता है। कभी-कभी क्या होता है ना, इस पत्ते में कार्बन लग जाता है, कार्बन लगने की वजह से ये प्रॉपर काम नहीं करता है। तो ऐसी कंडीशन में एक बार साफ सफाई ज़रूर कर लें। इनमें अगर आपके पास इरेजर हो, रबर हो मिटाने का, तो उससे थोड़ा सा सफाई करके इस पत्ते को दोबारा से इस तरीके से इंसर्ट करना। काफ़ी बार ओल्ड जो DVD है रखे रखे इसमें डस्ट वगैरह कार्बन वगैरह आ जाती है तो फिर भी ये काम नहीं करता है, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें और टिप्स भी मैंने आपको दे दी, इसको इस तरीके से लॉक कर लें और ये अंदर इंटरनली कभी ख़राब हो जाए तो भी ये काम नहीं करता। और यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है ना, सही तरीके से जब आ, वीडियो चल नहीं पाती है या वीडियो में कुछ प्रॉब्लम होती है या कोई सीडी DVD सही तरीके से रीड नहीं कर पा रही है, तो इस आ, इस वाले इस वाले जो लेंस के टॉप में कुछ डस्ट वगैरह आने की वजह से ऐसा होता है, किसी साफ कपड़े से इस लेंस के ऊपर की डस्ट को आप क्लीन करिएगा। कभी-कभी ये लेंस ख़राब होने की वजह से यहाँ पर प्रॉपर वोल्टेज पहुँचने की वजह ना पहुँचने की वजह से भी ये पार्ट काम नहीं करता। ऐसी कंडीशन में आपको ये वाला मदरबोर्ड चेंज करना होता है, ठीक है, ये वाला मदरबोर्ड ऐसी कंडीशन में आपको चेंज करना होता है। तो ऐसे देख लेना। हाँ, एक पार्ट और इसमें लगा हुआ है, एक देखिए ये जो पत्ता है ये और कनेक्ट है इसमें से, ये भी यहाँ पर भी इसमें कुछ ना कुछ लगा हुआ है। इसको खोल के देखते हैं। देखिए इसमें भी देखिए सेंसर्स लगा हुआ है, ये देखिए सेंसर लगा हुआ है, ये भी ऑप्टिकल सेंसर है, ऑप्टिकल सिग्नल के लिए इस्तेमाल हुआ है। ये देखिए ये आईसी आईसी की शेप में है बट है सेंसर ये। अब जो भी है इसके बारे में जानकारी सर्च करने पर ही पता चलेगी। तो शेप इसकी आईसी की बनी हुई है, लेकिन इसके बीच में एक सेंसर लगा हुआ है। तो ये देखिए अलग-अलग पार्ट इसके बने हुए हैं। तो ये सब चीज़ें DVD के ट्रे या फिर लोडर के अंदर लगी हुई होती हैं। कुछ रिपेयरिंग के टिप्स भी दे दिए और जो भी मुझे पता था वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। I hope कि इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने के लिए मिला होगा। अगर मिला है तो वीडियो को लाइक करना, नहीं मिला है तो वीडियो को दो बार डिसलाइक करना, लेकिन एक कमेंट ज़रूर करना। चलिए, thank you so much watching this video. फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ।